चलो तो सेशन स्टार्ट करते हैं। Let's get excite let's get started. तो सबसे पहले तो articles का हम और कहाँ इस्तेमाल करते हैं। देखो articles क्या होते हैं हमारे, ए, एन और द हमें पता है। अभी हम किसकी बात कर रहे हैं? अभी हम सबसे पहले बात कर रहे हैं आर्टिकल the की। तो हमारी एक तो हमें पता है कि हम आर्टिकल सुपरलेटिव डिग्री के साथ इस्तेमाल करते हैं। सुपरलेटिव डिग्री का मतलब क्या होता है? सुपरलेटिव डिग्री का मतलब होता है एडजेक्टिव्स की तीन डिग्री होती है, एक होती है पॉजिटिव, एक होती है कंपैरेटिव, एक होती है सुपरलेटिव। तो जैसे कि गुड, बेटर, बेस्ट। तो ये जो गुड है ये आपकी पॉजिटिव डिग्री है, ये जो बेटर है ये आपकी कंपैरेटिव डिग्री है, और ये जो बेस्ट है ये आपकी सुपरलेटिव डिग्री है। तो सुपरलेटिव डिग्री के साथ हम the article का इस्तेमाल करते हैं। कंपैरेटिव डिग्री के साथ हम the article को दो केसेस में इस्तेमाल करते हैं। कंपैरेटिव डिग्री के साथ हम हमेशा नहीं इस्तेमाल करते, हमेशा यूज़ नहीं करते बेटा, हम दो केसेस में करते हैं। पहला केस कैसा है? पहला केस है जब हम एक सेंटेंस इस तरीके का बनाते हैं। For example, the higher you go, जितना ऊपर तुम जाओगे, the better you feel, उतना बेटर तुम फील करोगे। So the higher you go the better you feel, the more you work hard, the more you work hard the better you earn. जितना ज़्यादा तुम मेहनत करोगे उतना ज़्यादा तुम अर्न करोगे, उतना ज़्यादा तुम्हारी लाइफ अच्छी होगी। तो कंपैरेटिव डिग्री में जब इस तरह का हमारा सेंटेंस होता है, जब हम दो कंपैरेटिव डिग्रीज को साथ में रखते हैं और दोनों को हम बता रहे होते हैं कि दोनों का आपस में क्या रिलेशन है, तो उस केस में हम कंपैरेटिव डिग्री के साथ क्या लगाते हैं, द लगाते हैं। एक बच्चे ने बोला the more Pepsi you drink the more problems you get. जितनी ज़्यादा पेप्सी पियोगे, कोका कोला पियोगे, सॉफ्ट ड्रिंक पियोगे, उतनी प्रॉब्लम्स होंगी। तो हम, आप देख पा रहे हैं हमने यहाँ पे क्या किया, हमने यहाँ पे कंपैरेटिव डिग्री के आगे भी क्या लगाया, कंपैरेटिव डिग्री से पहले हमने आर्टिकल the लगाया। कोई दिक्कत? चलो दूसरा केस क्या होता है? दूसरा केस होता है जब हम दो में से एक को बेटर बता रहे होते हैं, तब भी हम द लगाते हैं। For example, she is the better of the two girls. दोनों लड़कियों में वो क्या है, बेटर है। तो जब हम इस तरीके का सेंटेंस लिखते हैं ऑफ the और टू गर्ल्स या टू पीपल या टू बुक्स कुछ भी, और उससे पहले कंपैरेटिव डिग्री लगती है, तो उससे पहले भी हम क्या लगाते हैं, उससे पहले भी हम आर्टिकल the लगाते हैं। They are The faster of the two teams. दो टीम्स हैं, उन टीम्स में से वो वाले जो टीम के लोग हैं वो फास्ट हैं। तो हमने क्या लगाया, फास्टर से पहले, कंपैरेटिव डिग्री से पहले क्या लगाया, कंपैरेटिव डिग्री से पहले द लगाया। तो इन दोनों केसेस से पहले हम द लगाते हैं। एक बच्चे का डाउट है मैम सुबह द हिंदू, फिर उसके बाद परफेक्शन, फिर उसके बाद ये आप इंसान हैं या मशीन है। बेटा इंसान ही हूँ, बट कोशिश करती हूँ कि एफर्ट्स ज़्यादा से ज़्यादा कर सकूँ जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को फ़ायदा हो सके और सिलेक्शन मिल सके। चलो आगे बढ़ते हैं अगली चीज़। और हम आर्टिकल द कहाँ लगाते हैं? आर्टिकल द हम लगाते हैं जब हम किसी कॉमन नाउन को एब्स्ट्रैक्ट नाउन की तरह यूज़ करते हैं। सबसे पहले समझते हैं कॉमन नाउन क्या होता है। कॉमन नाउन होता है कोई भी इंसान, कोई भी चीज़ जो कॉमन है, मतलब जिसका, जिसको आप एक जैसे लोगों के लिए इस्तेमाल करते हो। फॉर एग्जाम्पल मदर एक कॉमन नाउन है, सबकी माओ को मदर बोलते हैं, है ना। आ, क्लास एक कॉमन नाउन है, कलेक्टिव नाउन भी है हालांकि कॉमन नाउन है। टॉय एक कॉमन नाउन है, बुक एक कॉमन नाउन है। तो कोई भी चीज़ जो किसी क्लास को बताती है, किसी तरह के कैरेक्टरिस्टिक को बताती है, तो वो क्या होता है, कॉमन नाउन होता है। एब्स्ट्रैक्ट नाउन क्या होता है? एब्स्ट्रैक्ट नाउन कोई क्वालिटी होती है, एब्स्ट्रैक्ट नाउन कोई फीलिंग होती है, उसको क्या बोलते हैं, एब्स्ट्रैक्ट नाउन। तो मम्मी ने मुझे बताया कि मुझे रोज़ फल खाने हैं, तो मम्मी ने मुझे बोला रोज़ फल खाने को, तो यहाँ पे मैं मम्मी की बात कर रही हूँ, मदर की बात कर रही हूँ, तो यहाँ पे ये क्या था, कॉमन नाउन था। ये कॉमन नाउन था, इसीलिए मैंने क्या किया, इस कॉमन नाउन से पहले मैंने दा नहीं लगाया। ये क्या था बेटा, कॉमन नाउन था, तो मैंने क्या किया, यहाँ पे आर्टिकल दा नहीं लगाया। लेकिन जैसे ही मैंने बोला द मदर इन हर, उसके अंदर जो माँ वाली क्वालिटी थी, उसके अंदर जो ममता थी, उस ममता ने वो शब्द बोले, तो उसके अंदर जो माँ थी वो नहीं, ममता जो थी। तो यहाँ पे मदर क्या है, यहाँ पे मदर एक क्वालिटी है कि उसके अंदर जो माँ वाली क्वालिटीज़ थी। तो जब भी हम किसी कॉमन नाउन को या किसी क्वालिटी की तरह इस्तेमाल करते हैं तो हम उससे पहले क्या लगाते हैं, उससे पहले हम आर्टिकल द लगाते हैं। समझ आया ये कॉन्सेप्ट सभी को? तो अगर मैंने बोला द चाइल्ड इन हिम, उसके अंदर का जो बच्चा था, उसके अंदर का जो बच्चा था वांटेड टू क्विट, तो उसके अंदर का जो बच्चा था वो इस चीज़ को क्विट करना चाहता था, तो वो इंसान नहीं क्विट करना चाहता था, उसके अंदर की जो बच्चे वाली क्वालिटी थी। तो यहाँ पे चाइल्ड क्या है, यहाँ पे चाइल्ड क्वालिटी है। तो जब भी हम किसी कॉमन नाउन को एक एब्स्ट्रैक्ट नाउन की तरह यूज़ करते हैं या एक क्वालिटी की तरह यूज़ करते हैं तो हम उससे पहले आर्टिकल द लगाते हैं।
कोई दिक्कत इस कॉन्सेप्ट में? समझ आ रहा है सभी को? यस, चलो आगे बढ़ते हैं। अब हम बात करते हैं कि हम आर्टिकल द कहाँ नहीं लगाते। हमने देखा हम आर्टिकल द नॉर्मल कंट्रीज़ के नाम के आगे नहीं लगाते। Germany, Zimbabwe, India, Japan, China, इन सभी के पहले हम आर्टिकल द नहीं लगाते। लेकिन हमने पढ़ा था कि कुछ कंट्रीज़ के नाम के आर्ट के आगे आर्टिकल द लगता है। कौन कौन सी वो कंट्रीज़ हैं जिनके साथ द लगता है? एक तो वो कंट्रीज़ जो आइलैंड्स का ग्रुप है या अपनी प्लूरल फॉर्म में है, जैसे कि द नीदरलैंड्स, द फिलीपींस। वो कंट्रीज़ जो यूनाइटेड है या ग्रुप हैं, the United States, the USA या the United States of America, the United Kingdom, the United Arab Emirates, the UAE. तो इन सबसे पहले तो द लगता है, लेकिन जो नॉर्मल कंट्रीज़ होती हैं इंडिया, चाइना, जापान, जर्मनी, इन सबसे पहले आर्टिकल द नहीं लगता। अगला, हम लैंग्वेज के नाम के आगे आर्टिकल द नहीं लगाते। For example I speak the English नहीं होगा, क्या होगा? I speak English. या French in spoken in Tahiti. English में बहुत सारे वर्ड्स लैटिन के आते हैं, इंडोनेशियन एक नई लैंग्वेज है। तो जब भी हम किसी लैंग्वेज को नॉर्मली बोल रहे होते हैं तो हम उससे पहले आर्टिकल द नहीं लगाते। क्या ये बात क्लियर है सभी को? आर्टिकल द लैंग्वेज के साथ नहीं लगता। लेकिन इसके कुछ एक्सेप्शंस हैं। पहला एक्सेप्शन क्या है कि जब लैंग्वेज को इस्तेमाल किया जाता है वहाँ के लोगों को पॉइंट आउट करने के लिए, जब उस लैंग्वेज को हम इस्तेमाल करते हैं वो पूरे के पूरे वहाँ के लोगों के बारे में बात करने के लिए, या फिर जब उस लैंग्वेज का मतलब होता है पीपल ऑफ that country, तो उस केस में लैंग्वेज के साथ दा जो होता है वो सही होता है। For example, the English ruled our country before 1947। तो 1947 ने इंग्लिश लैंग्वेज ने नहीं रूल किया था, तो यहाँ पे इंग्लिश का मतलब लैंग्वेज नहीं है, यहाँ पे इंग्लिश का मतलब क्या है? यहाँ पे इंग्लिश का मतलब है पीपल ऑफ इंग्लैंड। यहाँ पे इंग्लिश का मतलब क्या है? यहाँ पे इंग्लिश का मतलब है पीपल ऑफ इंग्लैंड। तो इस केस में द इंग्लिश सही है।
दी अरब्स या दी अरबिक, अरबिक वहाँ की लैंग्वेज का नाम है, या फिर दी उर्दू या फिर दी हिंदी, तो अगर ये लोगों को रेफ़र कर रहे हैं तो आप वहाँ पे दा लगा सकते हैं, नॉर्मल केस में नहीं लगा सकते। दूसरी चीज़, अगर उस लैंग्वेज के नाम के आगे लैंग्वेज लिखा हुआ है, मतलब सिर्फ इंग्लिश नहीं लिखा हुआ, इंग्लिश लैंग्वेज लिखा हुआ है, कौन सा शब्द लिखा हुआ है, ये लैंग्वेज वर्ड लिखा हुआ है, सिर्फ हिंदी नहीं लिखा हुआ, हिंदी लैंग्वेज लिखा हुआ है, सिर्फ जापानीज़ नहीं लिखा हुआ, जापानीज़ लैंग्वेज लिखा हुआ है पूरा का पूरा, तो उस केस में भी आर्टिकल दा सही होता है, दा जो है गलत नहीं होता है। तो दो केसेस में हम लैंग्वेज के साथ दा लगा सकते हैं। पहला केस क्या है, पहला केस है वो लोगों को आइडेंटिफाई कर रहा हो, और दूसरा केस है कि अगर उसके आगे लैंग्वेज वर्ड लिखा हुआ हो। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैंने फ्रेंच की जगह फ्रेंच लैंग्वेज लिखा होता तो यहाँ पे आर्टिकल दा सही होता। इंग्लिश की जगह इंग्लिश लैंग्वेज लिखा होता तो आर्टिकल दा सही होता। इंडोनेशियन की जगह इंडोनेशियन लैंग्वेज लिखा होता तो आर्टिकल दा सही होता। नेक्स्ट पे आए, समझ आया कॉन्सेप्ट? चलो अगला कॉन्सेप्ट है, जब भी हम किसी मील की बात करते हैं, किसी खाने के आइटम की बात करते हैं, तो उस केस में भी हम आर्टिकल दा को नहीं लगाते। For example, lunch is my favourite meal, lunch मेरी सबसे अच्छी मील है, तो दा लंच नहीं बोलेंगे। I like to eat breakfast early, मुझे ब्रेकफास्ट जल्दी खाने की अच्छा लगता है, जल्दी खाना अच्छा लगता है, तो I like to eat the breakfast नहीं बोलेंगे। तो अगर हम मील्स की बात कर रहे हैं और हम नॉर्मली उनका नाम ले रहे हैं तो हम आर्टिकल दा इनसे पहले नहीं लगाते हैं। लेकिन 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 क्या एक्सेप्शन है? एक्सेप्शन नहीं, समझने वाली बात है बेसिकली। अगर आप किसी पर्टिकुलर मील की बात कर रहे हो कि वो वाला ब्रेकफास्ट जो मेरी मम्मी बनाती हैं या वो वाला लंच जो बाली में मिलता है, अगर आप किसी पर्टिकुलर मील की बात कर रहे हो तो उस केस में आर्टिकल दा सही होता है। For example, breakfast should be light. अभी मैंने यहाँ पे नॉर्मली बात करी कि ब्रेकफास्ट लाइट होना चाहिए, तो मैंने ब्रेकफास्ट से पहले दा नहीं लगाया। लेकिन मैंने बोला मेरी मम्मी जो बनाती है ना वो बड़ा हैवी होता है यार, रोज़ रोज़ पराठे खिला देती हैं। तो अब मम्मी के ब्रेकफास्ट की बात करी, the breakfast cooked by my mother, the breakfast cooked by my mother is very very heavy. तो मैंने यहाँ पे क्या लगाया, यहाँ पे आर्टिकल दा लगाया, बल्कि यहाँ पे आर्टिकल दा नहीं लगाया था। तो जब भी हम नॉर्मल बात कर रहे हैं हम आर्टिकल दा नहीं लगाएंगे, लेकिन जब भी हम पॉइंट आउट करते हुए बात कर रहे हैं तो हम आर्टिकल दा हंड्रेड परसेंट लगाएंगे ही लगाएंगे। क्लियर? नेक्स्ट कॉन्सेप्ट, चलो अगले कॉन्सेप्ट पे आते हैं। अगली बात है, लोगों के नाम से पहले दा नहीं लगाते, है ना। My name is Nimisha, मैं my name is the Nimisha नहीं बोलूँगी। या जॉन इज़ कमिंग, जॉन आ रहा है घर पे बाद में, तो द जॉन नहीं बोलूँगी। Mary Carpenter is my boss, तो द मैरी कारपेंटर नहीं बोलेंगे, है ना। तो हम लोगों के नाम से पहले आर्टिकल दा नहीं लगाते, लेकिन भाई कुछ एक्सेप्शंस होते हैं। कब लगा देते हैं लोगों के नाम से पहले दा? दो तीन केसेस में लगाते हैं। पहला केस होता है यही वाला, जहाँ पे हम इसको मेटाफर बोलते हैं। मेटाफर का मतलब क्या होता है, किसी एक इंसान को आप दूसरे के जैसा बोल रहे हो। तो वैसे देखो महात्मा गांधी क्या है, प्रॉपर नाउन है, है ना, एक इंसान का नाम था, तो महात्मा गांधी क्या है, प्रॉपर नाउन है। लेकिन जब भी हम, इसमें थोड़ा सा उल्टा लिखा हुआ है, प्रॉपर नाउन को एक कॉमन नाउन की तरह यूज़ करते हैं। प्रॉपर नाउन को हम कैसे यूज़ करते हैं, कॉमन नाउन की तरह। मतलब महात्मा गांधी को हमने क्वालिटी बना दी, या फिर हमने एक ऐसी चीज़ बना दी कि जो बहुत सारे हो सकते हैं। तो he is Mahatma Gandhi of our country, he is the Mahatma Gandhi of the country, he is a Mahatma Gandhi. तो इसमें से फर्स्ट वाला सेंटेंस गलत है। आप ऐसे भी बोल सकते हो he is the Mahatma Gandhi, आप ऐसे भी बोल सकते हो he is a Mahatma Gandhi. आगे इन्फॉर्मेशन नहीं दी तो आ सही है, ऑफ our country लिख दिया तो द लगा दिया। मतलब जब भी हम किसी एक इंसान को एक कैरेक्टरिस्टिक की तरह समझते हैं कि ये ऐसे बहुत सारे लोग हो सकते हैं, तो हम उस केस में दा लगाते हैं। सिमिलरली सिर्फ यहाँ पे नहीं, और भी जगह हम दा लगाते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैंने बोला Delhi is the Paris of India, इसको हम बोलते हैं मेटाफर। दिल्ली क्या है, इंडिया का पेरिस है। तो मैंने दिल्ली को पेरिस बना दिया। जैसे मैंने ही को महात्मा गांधी बना दिया था, ऐसे ही मैंने क्या किया, दिल्ली को पेरिस बना दिया। तो मैंने यहाँ पे आर्टिकल क्या लगाया, दा लगाया। He is the Sachin Tendulkar of our class. वो हमारी क्लास का कौन है, वो हमारी क्लास का सचिन तेंदुलकर है। He is the Sachin Tendulkar of our class. तो मैंने ही को सचिन तेंदुलकर बना दिया, तो मैंने यहाँ पे क्या लगा दिया, दा लगा दिया। इसको बोलते क्या है, इसको बोलते हैं मेटाफर। दो फिगर्स ऑफ स्पीच होते हैं, एक होता है मेटाफर और एक होता है सिमिली। सिमिली में एज शब्द का यूज़ करते हैं, as good as, as bad as, और मेटाफर में डायरेक्टली वो नाम दे देते हैं।
हाँ, Jammu Kashmir is the Switzerland of India. तो हमने क्या लगाया, इन दोनों जगह दा लगाया। समझ आ रहा है सभी को? एक्सेप्शन, एक तो यही वाला एक्सेप्शन हो गया। दूसरा एक्सेप्शन क्या है, जब किसी के नाम के ऊपर कोई जगह रख दी गई हो, कोई होटल रख दिया गया हो, किसी के नाम पर कोई पोस्ट रख दी गई हो, तो किसी का नाम है लेकिन वो नाम नहीं है एक्चुअल में, उसके नाम पे कोई होटल है, उसके नाम पे कोई न्यूज़पेपर है, उसके नाम पे कोई रोड है, या उसके नाम पे कोई यूनिक चीज़ है, तो उस केस में भी आप नाम के साथ आर्टिकल दा लगा सकते हो। अदरवाइज नॉर्मल केसेस में नाम के साथ आर्टिकल दा नहीं लगता है। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। अगला कॉन्सेप्ट क्या है? अगला कॉन्सेप्ट है कि हम आर्टिकल दा को कभी भी पजेसिव केस के बाद नहीं लगा सकते। आर्टिकल दा को हम कभी भी पजेसिव केस के बाद नहीं लगा सकते। तो हम ऐसे नहीं बोल सकते राम्स दा कार, नहीं, कभी भी पजेसिव केस के बाद आर्टिकल दा नहीं लगता। तो ब्रदर्स कार, उसकी भाई की गाड़ी चोरी कर दी गई। पीटर्स हाउस, उसका घर वहाँ पर है, तो एपोस्ट्रोफी एस के बाद कभी भी आर्टिकल दा नहीं लगता है। अगला, कभी भी ईयर्स के साथ हम आर्टिकल दा नहीं लगा सकते। ऐसे नहीं बोलूँगी I was born in the 1992 या he was born in the 1947 या India got independence in the 1947। नहीं, जब भी हम ईयर्स की बात करते हैं हम कभी भी ईयर्स के साथ आर्टिकल दा नहीं लगाते। We don't put article the with them. अगला, अनकाउंटेबल नाउन्स के साथ भी आर्टिकल दा नहीं लगाते, है ना। राइस हो गया, मिल्क हो गया, वॉर हो गया, ये जो हमारी अनकाउंटेबल नाउन्स हैं कि राइस जो है एशिया का इम्पोर्टेंट फूड है, मिल्क को चाय में ऐड करते हैं, लड़ाई डिस्ट्रक्टिव है, इनके साथ आर्टिकल दा नहीं लगाते। लेकिन किस केस में लगाएंगे आप ही लोग मुझे बताओ, किस केस में लगाओगे? जब किसी पर्टिकुलर की बात कर रहे हो, है ना, जब उसकी पॉइंट आउट कर दिया। राइस के साथ वैसे नहीं लगेगा, rice is my favourite food, rice is my favourite, but I don't like the rice cooked by my brother. लेकिन जो चावल मेरे भाई बनाता है ना वो मुझे नहीं पसंद, पता नहीं क्या डाल देता है उसमें। तो जैसे ही मैंने यहाँ पे पर्टिकुलर कर दिया कौन सा वाला राइस, मेरे भाई के द्वारा बनाया जाने वाला राइस, वहीं पे आर्टिकल दा आ गया। तो अनकाउंटेबल नाउन्स के साथ आर्टिकल दा नहीं लगाते, लेकिन जैसे ही पॉइंट आउट कर दोगे वहाँ पे आर्टिकल दा लगाना पड़ेगा।
अगला, जब आपको नाउन के साथ नंबर दिया गया हो तब भी आर्टिकल द नहीं लगाते। For example, he is waiting at the gate two, ये गलत है। क्यों गलत है? गेट क्या है? नाउन है। टू क्या है? नंबर है। तो अगर नाउन और नंबर दोनों दे रखी हो, मतलब ये पर्टिकुलर ऑलरेडी दे रखा है, गेट टू तो पर्टिकुलर ही है, तो यहाँ पे भी आर्टिकल द नहीं लगेगा। He is waiting at gate number two, he she is there at platform number five. तो जब भी नाउन और नंबर दिया हुआ है उस केस में आर्टिकल द नहीं लगेगा। अगला, अगली बात करते हैं प्राइमरी पर्पस की और सेकेंडरी पर्पस की। देखो क्या होता है, मैंने एक सेंटेंस बोला आई वेंट टू टेम्पल, ये हमने वन ट्वेंटी रूल्स ऑफ ग्रामर में भी पढ़ा था, आपको याद होगा। आई वेंट टू टेम्पल, और एक मैंने बोला Pooja went to the temple. इन दोनों में मुझे डिफरेंस बताओ, क्या डिफरेंस है। देखो जब भी हम इनमें से किसी भी चीज़ की बात कर रहे हैं, जैसे कि हमने टेम्पल की बात की, हॉस्पिटल की बात की, church, mosque, library, market, court, mall, prison, jail की बात की, जब भी हम इन वर्ड्स की बात करते हैं और अगर हम इस जगह उस लिए जा रहे हैं कि जिस चीज़ के लिए वो जगह बनी हुई है, फॉर एग्जाम्पल मैं मंदिर पूजा करने के लिए जा रही हूँ, मतलब टेम्पल का प्राइमरी पर्पज़ क्या था? टेम्पल का प्राइमरी पर्पज़ था कि लोग आए, मत्था टेकें और पूजा करें। तो जब हम किसी चीज़ को उसके प्राइमरी पर्पज़ के लिए इस्तेमाल करते हैं, जिस चीज़ के लिए वो बना हुआ है, तो उससे पहले हम आर्टिकल द नहीं लगाते। तो आई वेंट टू टेम्पल, मैं टेम्पल जा रही हूँ, मतलब मैं मंदिर ही जा रही हूँ, पूजा करने के लिए जा रही हूँ। लेकिन जैसे ही मैंने लिखा Pooja went to the temple, इस वर्ड के आगे द लगा दिया, इसका मतलब अब ये टेम्पल किस लिए इस्तेमाल हो रहा है? अब ये टेम्पल हो रहा है इस्तेमाल अपने सेकेंडरी पर्पस के लिए। मतलब मंदिर पूजा करने नहीं गई पूजा, पूजा हो सकता है कोई शादी अटेंड करने गई हो, पूजा हो सकता है किसी से मिलने गई हो, पूजा हो सकता है किसी और काम के लिए गई हो जो पूजा के अलग हो, पूजा करने नहीं गई। तो Pooja went to the temple secondary purpose हो गया। समझ आया? तो अगर किसी चीज़ को आप प्राइमरी पर्पस के लिए यूज़ कर रहे हो तो आप वहाँ पे आर्टिकल द नहीं लगाओगे। हाँ, अगर किसी को सेकेंडरी पर्पस के लिए यूज़ कर रहे हो तो आप आर्टिकल द लगाओगे। Children go to school every day, बच्चे स्कूल रोज़ जाते हैं तो पढ़ने जाते हैं, तो स्कूल किस लिए इस्तेमाल हुआ? प्राइमरी पर्पस के लिए इस्तेमाल हुआ। स्कूल का पर्पस है कि बच्चे आएँ और पढ़ाई करें, और बहुत सारे बच्चे पढ़ने आते हैं, तो प्राइमरी पर्पस के लिए यूज़ हुआ, इसलिए मैंने यहाँ पे आर्टिकल द नहीं लगाया। फिर मैंने लिखा I went to the school, मैं स्कूल क्यों गई? I went to the school to meet my sister, मैं अपनी बहन से मिलने स्कूल गई। अब स्कूल बहनों से मिलने के लिए तो नहीं बना है, तो स्कूल का ये सेकेंडरी पर्पस था कि मैं अपनी बहन से मिलने के लिए स्कूल गई, तो मैंने यहाँ पे क्या लगाया? आर्टिकल द लगाया। समझ आया कॉन्सेप्ट प्राइमरी पर्पस का और सेकेंडरी पर्पस का सभी को? यस, चलो आगे बढ़ते हैं। कुछ और बहुत सारे हमारे शब्द हैं, जैसे कि man, life, gold, life, death. अच्छा, लाइफ मैंने दो बार लिख दिया। Mankind, science, society, parliament, woman, baby, history. अगर हम इनको जनरल सेंस में बात करते हैं इनकी, तो हम इनके साथ आर्टिकल द नहीं लगाते। फॉर एग्जाम्पल मैंने बोला मैन इज़ मॉर्टल, इंसान क्या है? नश्वर है, हर इंसान को एक ना एक दिन ऊपर जाना ही जाना है। तो मैंने यहाँ पे द मैन नहीं लिखा, या मैंने यहाँ पे अ मैन नहीं लिखा, ये सेंटेंस अपने आप में सही था। Man is mortal. Death is inevitable. Inevitable का मतलब क्या होता है? जिससे आप बच नहीं सकते। तो डेथ क्या है? इनएविटेबल है, आप बच नहीं सकते। तो मैंने यहाँ पे द डेथ नहीं लिखा क्योंकि मैं जनरल सेंस में बात कर रही थी। सिमिलरली अगर पार्लियामेंट को हम जनरल सेंस में बात कर रहे हैं, सब जगह की पार्लियामेंट की बात कर रहे हैं नॉर्मली, तो पार्लियामेंट से पहले भी द नहीं लगाते, मैन से पहले नहीं लगाते, वुमन से पहले नहीं लगाते, बेबी से पहले नहीं लगाते, हिस्ट्री से पहले नहीं लगाते। ठीक है, समझ में आया आर्टिकल द का यूज़ सभी को? Everyone, is the use of article the clear to everyone? चलो अब आते हैं आर्टिकल ए और एन पे। ए और एन का मतलब क्या होता है? ये किसके लिए इस्तेमाल किए जाते हैं ए और N? They are used for singular countable nouns. इन सबको हम सिंगुलर काउंटेबल नाउन्स के लिए इस्तेमाल करते हैं। अब एक बहुत बचपन से ना बहुत सारे लोगों को एक गलतफहमी है। बचपन से गलतफहमी क्या है कि जो जो लेटर्स इन शब्दों से स्टार्ट होंगे ए ई आई ओ यू, उनसे पहले एन लगेगा, और जो जो लेटर्स, जो जो शब्द इनसे स्टार्ट होंगे उनसे पहले अ लगेगा। कितने लोगों को एक गलतफहमी है?
I think बहुत सारे लोगों को ये गलत फहमी है, ऐसा नहीं होता है कि इनसे स्टार्ट होंगे तो एन लगेगा, इनसे स्टार्ट होंगे तो अ लगेगा। नहीं, आपको बेसिकली क्या देखनी होती है, आपको बेसिकली साउंड देखनी होती है। अगर कोई भी ऐसा लेटर है जिसकी साउंड अ से लेकर अंग, छोटा आ बड़ा आ, छोटी ई बड़ी ई, छोटा ऊ बड़ा ऊ, आ आ ई ई उ ऊ ए ए, इन सब में आती है उसकी स्टार्टिंग साउंड, तब हम एन लगाते हैं। और अगर क से लेकर ज्ञा तक की साउंड आती है तो हम क्या लगाते हैं, तो हम अ लगाते हैं। एग्जाम्पल से समझते हैं, let's understand it with the help of an example. PDF की टेंशन मत लो, पीडीएफ आपको सारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी, english with nimisha bansal पे। अभी फोकस करो। मैंने लिखा एक शब्द लिखा यूटेंसिल, मैंने एक शब्द लिखा एलिफेंट, मैंने एक शब्द लिखा यूरोप या यूरोपियन यूरोपियन नेशन, मैंने एक शब्द लिखा यूनिकॉर्न, मैंने एक शब्द लिखा अम्ब्रेला, चलो मैंने एक शब्द लिखा एम टेक कैंडिडेट, मैंने एक लिखा बी टेक कैंडिडेट। मुझे बताना कहाँ अ आएगा और कहाँ एन आएगा। मैंने लिखा M L A, F M S student, R लिखा, ऑनेस्ट पर्सन लिखा। अब आपको मुझे बताना है कि बेसिकली कहाँ कहाँ ए आएगा और कहाँ कहाँ एन आएगा। देखो ए ई आई ओ यू पे मत जाना, अगर ए ई आई ओ यू वाले कॉन्सेप्ट पे जाओगे तो गलत कर दोगे। यूटेंसिल, यू या की साउंड है, या की साउंड मतलब क्या आएगा, अ। एलिफेंट, ए की साउंड है, क्या आएगा, एन। यूरोपियन नेशन, यो या की साउंड है, क्या आया, अ। यूनिकॉर्न, या की साउंड है, क्या आया, अ। अम्ब्रेला, अ की साउंड है, क्या आया, एन। एम टेक, एम ए की साउंड है, ए, क्या आया, एन। बी टेक, ब की साउंड है, क्या आया, आ। एम एल ए, ए की साउंड है, क्या आया, एन। एफ एम एस, ए की साउंड है, एफ, एफ, क्या आया, एन। आर, आ की साउंड है, एन। ऑनेस्ट, ओ की साउंड है, क्या आया? एन। तो कहाँ पे अ आएगा, कहाँ पे एन आएगा, वो किस पे डिपेंड करता है? वो साउंड पे डिपेंड करता है, ना कि ए ई आई ओ यू पे डिपेंड करता है। कई बात सभी को क्लियर है? इसमें कोई घोटाला तो नहीं करोगे कभी कि ए कहाँ लगाना है और एन कहाँ लगाना है? सबका सही निकला? चलो, तो ये था कहाँ कहाँ ए और एन लगता है। एक और इम्पॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है ए और एन में, फिर हम बहुत सारे क्वेश्चंस करेंगे कि जब भी हम बेटा बात करते हैं किसी वर्ब को हम किसी नाउन की तरह इस्तेमाल करते हैं, किसी वर्ब को हम किसी नाउन की तरह इस्तेमाल करते हैं, भले ही वो अनकाउंटेबल हो, भले ही वो क्या हो, अनकाउंटेबल हो, तब भी हम उससे पहले ए या एन लगाते हैं। जब भी आप किसी वर्ब को नाउन की तरह इस्तेमाल कर रहे हो और भले ही वो अनकाउंटेबल हो, तब भी आप उस केस में ए या एन लगाते हो। अब वॉक एक वर्ब है, लेकिन यहाँ पे नाउन की तरह इस्तेमाल हो रहा है, तो ये गलत है, हमें यहाँ पे अ आर्टिकल लगाना पड़ेगा। He went for a walk, वो एक वॉक के लिए गया। मूव एक वर्ब है, लेकिन यहाँ पे नाउन की तरह यूज़ हो रहा है, तो हमें इससे पहले क्या लगाना पड़ेगा? इससे पहले हमें अ आर्टिकल लगाना पड़ेगा। She took a strong move, उसने एक बहुत स्ट्रॉन्ग कदम लिया। कोई दिक्कत किसी के इस, इस केस में? कुछ हमारे फ्रेजेस होते हैं जिसमें फिक्स होते हैं, जिसमें हम चेंज नहीं कर सकते, वहाँ पे अ या एन आर्टिकल आता ही आता है। तो फ्रेजेस में हम कभी भी कोई कॉन्सेप्ट नहीं लगाते। जितने भी इडियम्स हैं, फ्रेजेस हैं जो फिक्स्ड हैं, उनमें ए, एन या दा जो भी उस इडियम में दिया हुआ है वो आएगा ही आएगा, उसमें हम चेंज नहीं कर सकते। तो हमने इतने सारे कॉन्सेप्ट्स पढ़ते पढ़े हैं, अब कुछ क्वेश्चंस करें, क्योंकि क्वेश्चंस के बिना ना मज़ा नहीं आता क्लास में। चलो मुझे फर्स्ट क्वेश्चन बताओ, इफ़ यू हैव फेथ, भगवान के साथ ना, अगर आप एक भगवान की बात कर रहे हो और सबके ऊपर वो एक पावर की बात कर रहे हो, तो हमेशा दा लगता है, तो क्या आएगा? If you have faith in the almighty, अगर आपको भगवान पे भरोसा है तो सब चीज़ बढ़िया हो जाएगी। If you have faith in the almighty, everything will turn out to be all right. अगला बताओ क्या एरर है नेक्स्ट क्वेश्चन में। एक रिक्वेस्ट करूँगी सभी से, एक बार सेशन को सभी लोग लाइक कर देंगे और अगर चैनल पे नए आए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लेंगे। According to the Bible, Bible एक बुक का नाम है, बुक से पहले दा लगता है, बिल्कुल सही है। It is meek and humble, अब मीक एंड हम्बल ना एडजेक्टिव्स हैं, मीक और हम्बल क्या है? एडजेक्टिव्स हैं। हमें लोगों की बात करनी है कि कमज़ोर लोग जो होते हैं या जो हम्बल लोग होते हैं, पोलाइट लोग होते हैं, वही अर्थ को इनहेरिट करते हैं, उन्हीं की दुनिया होती है। तो एडजेक्टिव को अगर पूरी की पूरी क्लास शो करनी है तो हमें क्या लगाना पड़ता है? द लगाना होता है। अगर पुअर से मुझे पुअर पीपल शो करना है तो मुझे क्या लिखना पड़ेगा? The poor. The poor का मतलब क्या है? Poor people. तो the meek and the humble दोनों के आगे द भी लगा सकते हो, कॉमन द भी लगा सकते हो। <clears throat> The meek and humble का मीनिंग क्या हो गया? वो लोग जो हम्बल हैं, पोलाइट है और कमज़ोर हैं। तो the meek and humble. The Bible तो सही था। अगला क्वेश्चन बताओ, क्या एरर है? I am not rich, मैं उतना अमीर नहीं हूँ, so I can not afford to buy an expensive car. Expensive आ की साउंड है, तो यहाँ पे ए नहीं आएगा, यहाँ पे क्या आएगा? An. I am not rich so I can not afford to buy an expensive car. अगला, no stronger a figure than his is prescribed in the history. उसके से ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कोई भी फिगर हिस्ट्री में नहीं दे। हिस्ट्री जनरल टर्म्स में बात करें, कोई पर्टिकुलर हिस्ट्री की तो बात कर ही नहीं रहे, तो यहाँ पे द नहीं आएगा। इन हिस्ट्री, हिस्ट्री में। Next, my father is in bad mood today. मेरे फादर ख़राब मूड में, बैड मूड तो इन अ बैड मूड बोलते हैं। My father is in a bad mood today. तो जब भी हम कोई इमोशन को डिस्क्राइब करते हैं हम वहाँ पे आर्टिकल ए या एन लगाते हैं। अगला, इफ़ द मैन, अगर इंसान कांटेक्ट में आए सबसे अच्छी चीज़ों से जो बोली गई है, जो सोची गई है, तो वो सिंपल हो जाएगा और सेल्फिश हो जाएगा। मैन नॉर्मल टर्म्स में बात करें, अगर मैन ऐसा करे तो ऐसा होगा, दा नहीं आएगा, किसी पर्टिकुलर मैन की तो बात नहीं कर रहे, तो क्या आएगा? If man diligently, diligently means पूरी एफर्ट्स लगा के, पूरी कोशिशों से, तो द आर्टिकल नहीं आएगा। अगला, with little patience you will be able to cross this hurdle. Hurdle means दिक्कत। अब यहाँ पे एक कॉन्सेप्ट है जो मैं आपको अगली क्लास में पढ़ाऊंगी, वो कॉन्सेप्ट है आर्टिकल में ही लिटिल, लिटिल और द लिटिल का। कल हम articles की आखिरी क्लास करेंगे, उसमें हम कुछ कॉन्सेप्ट्स और पढ़ेंगे और बहुत सारे क्वेश्चंस प्रैक्टिस करेंगे। फ्यू, अ फ्यू और द फ्यू का ये कॉन्सेप्ट हम कल की क्लास में पढ़ेंगे, और ये जितने भी क्वेश्चंस आपको यहाँ दिख रहे हैं ये सारे के सारे क्वेश्चंस हम कल की क्लास में करेंगे, ठीक है। तो आज का सेशन यहीं एंड करते हैं। बहुत सारे बच्चों को डाउट्स हैं, क्वेरीज हैं, तो कोई भी डाउट है, कोई भी क्वेरी है बेटा, आप इस नंबर पे हमें व्हाट्सएप करके पूछ सकते हो, या तो ये वाला नंबर व्हाट्सएप कर पे पूछ लो, कॉल भी कर सकते हो इनफैक्ट, या फिर एक और नंबर दे रही हूँ उस पर भी व्हाट्सएप कर सकते हो। नंबर है Double nine five double three zero double one five zero. Perfection six point O start हो चुका है और उसकी आज पहली क्लास भी हो गई है। आई होप सभी लोगों ने देखी थी। तो होमवर्क का क्वेश्चन यही वाला है, इस क्वेश्चन में क्या एरर है, ठीक है। ये आपको सेंटेंस दिया हुआ है, सो आपको बताना है इस क्वेश्चन में क्या एरर है। अब मैं पिछली क्लास के विनर का नाम अनाउंस कर देती हूँ, जिस बच्चे ने सही आंसर दिया था होमवर्क वाले क्वेश्चन का, जो परफेक्शन सिक्स पॉइंट ओ की मैंने एक डेमो क्लास ली थी आप लोगों के लिए यूट्यूब पे, तो उसमें जो आंसर दिया था दैट वाज मंजू गुप्ता। ठीक है बेटा, मुझे एक मेल कर देना और एक स्क्रीनशॉट भेज देना, वो कमेंट आप ही ने किया था तो टीम आपको कॉन्टैक्ट करके आपकी बुक भिजवा देगी। एक हो सके तो ग्रामर के साथ वन ट्वेंटी रूल्स ऑफ ग्रामर की बुक ज़रूर ले लेना और खूब सारी प्रैक्टिस करना स्टार्ट कर दो इस बुक से। चलो तो आज का सेशन यहीं एंड करते हैं। चलो ओके, बाय बाय एवरीवन।